Hello guys, welcome back. So आज हम सीखेंगे veg ramen noodles at home. तो ये आपने सोच के सोचा होगा कि हमारे पास सामान नहीं होगा, बट मेरे पास भी ज़्यादा कुछ नहीं था। मेरे पास जितनी भी वेजिटेबल्स थी मैंने उनको फाइनली चॉप करा और ये नॉर के हॉट एंड सार सूप ले लिए मैंने तीन पैकेट, और ये मैगी ले ली फॉर द नूडल्स, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे तो देख ही सकते हो कि पानी डाला और मैगी को बॉईल कर दिया बिना टेस्ट में करके डाले। तो आप इसको बॉईल कर लेना, दो दो तीन मिनट में ये बॉईल हो जाती है। इसको ओवर कुक मत करना वरना ना ये अजीब सी सौगी सी बन जाएगी, तो कोई टेस्ट नहीं आएगा। इसको हो सके जैसे चाउमीन को हम बहुत कम कुक करते हैं वैसे इसको भी चाउमीन की तरह से ही कुक करेंगे। दो तीन मिनट वेट करने के बाद मेरी मैगी तैयार थी। इसको मैंने स्ट्रेन आउट कर लिया और इसके बाद हम करेंगे वेजिटेबल्स को सौटे। तो यहाँ पे मैंने कैनोला ऑयल यूज़ करा है, आप ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं या रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले मैंने मशरूम्स ऐड करे और धीरे धीरे करके मैं इसमें अपनी सारी वेजिटेबल्स को डाल दूँगी। इसमें अगर आप सौटे के टाइम पे बड़ी बड़ी सब्जियाँ भी रखते हैं तो इट्स गुड, बट आपको ये देखना होगा कि आपको वो बड़ी सब्जियाँ खा सकते हो कि नहीं। ये मैंने ब्रोकली जो ऐड करी थी ये ऑलरेडी मैंने इसको बॉईल कर ली थी। याद रखना ब्रोकली को यूज़ करने से पहले उसको वॉश और बॉईल ज़रूर कर लेना। यहाँ पे कैप्सिकम और कुछ सॉल्ट एंड हल्की सी मिर्ची, और ये मैंने डाल दिया चाट मसाला जिससे टैंगी फ्लेवर आए। बस हमारे ये सब तैयार है। मैंने इसको स्टर करा और निकाल लिया प्लेट में। इसके बाद मैंने इसमें ऑयल डाला और अपने सूप की तैयारी करने के लिए तैयारी कर दी। अगर आपको और डिटेल में सूप की रेसिपी देखनी है तो इससे पहले मैंने मंचूरियन सूप की रेसिपी अपलोड कर रखी है, तो go and check it out. तो इसे मैंने सारी वेजिटेबल्स को स्टर कर लिया, हल्का सा सॉल्ट डाल दिया और ये जो ठंडे पानी में मैंने अपने हॉट एंड सार सूप के तीन पाउचेस को निकाल लिया। इसको आप अच्छे से मिला लें जिससे लम्स ना बने, अदरवाइज़ फिर वो बहुत गंदे लगते हैं। तो इसमें मैंने डाल दिया और हमारे सूप को रेडी होने में सिर्फ दो तीन मिनट लगेंगे। और ये मैंने स्लरी बनाई, थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर और पानी को मिलाकर अब इसमें मैंने ऐड कर दिया और इसको ढक्कन को रख दिया। उसके बाद देख सकते हैं क्या बढ़िया कंसिस्टेंसी बनी है हमारे सूप की। इस तरीके का मैंने बाउल लिया है और यहाँ पे मैं ब्रेड को टोस्ट करूँगी।
ये सूप है मेरा, बहुत अच्छा बन गया था। और थोड़ा सा घी डाला मैंने, अगर आपके पास बटर है तो आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको हमने अच्छे से क्रिस्पी क्रिस्पी रोस्ट करना है। ये देख रहे हैं क्या बन चुका था। अब यहाँ पे मैंने सूप डाला और इसके ऊपर मैगी रख दी, जिसे सूप और मैगी में जो मैगी है ना वो एब्जॉर्ब कर ले। यहाँ पे मैंने चिली ऑयल बनाया है। कैनोला ऑयल को मैंने हीट अप करा और उसमें मैंने चिली फ्लेक्स डाल दी। उसके बाद ये मैंने ऊपर डाला। इससे कितना स्मोकी फ्लेवर आ रहा था, सबसे बढ़िया लग रहा था ये पूरे रामेन डिश में। अगर आपके पास वाइट कलर का बड़ा बाउल है तो आप उसमें प्लीज़ सर्व करना। मेरे पास नहीं था तो मैंने इसलिए ये यूज़ किया और ये तैयार है। Thank you, please subscribe to my channel.